देखिए आज का टॉपिक है हमारा अर्थव्यवस्था, ठीक है। आज हम कवर करेंगे आपका पूरी अर्थव्यवस्था को, ठीक है। जो भी अर्थव्यवस्था के क्वेश्चन इसमें बनते हैं आज हम उनको कवर करने वाले हैं, ठीक है। देखिए अगर अर्थ अर्थव्यवस्था की बात करें, अर्थशास्त्र की अगर बात करें, देखिए अर्थशास्त्र Economics की अगर बात करें तो Economics क्या है? देखिए अर्थशास्त्र है क्या? सामाजिक विज्ञान की वह शाखा जिसमें मानव की आर्थिक गतिविधियों का अध्ययन किया जाता है, तो उसे कहते हैं हम अर्थशास्त्र कहते हैं, ठीक है। अर्थशास्त्र के जनक की बात करें तो अर्थशास्त्र के जनक आपके एडम स्मिथ, ठीक है। आधुनिक अर्थशास्त्र के जनक कौन है आपके? एडम स्मिथ, एडम स्मिथ, ठीक है। बात करें समष्टि अर्थशास्त्र के जनक कौन है आपके? जॉन मेनार्ड कीन्स है, ठीक है। देखिए अर्थशास्त्र के अगर प्रकार की बात करें तो आपका व्यष्टि अर्थशास्त्र, ठीक है, माइक्रो Economics और आपका समष्टि अर्थशास्त्र जिसे बोलते हैं संपूर्ण अर्थव्यवस्था का अध्ययन, ठीक है। एडम स्मिथ की पुस्तक the wealth of nation, ठीक है, कब प्रकाशित हुई थी आपकी? सत्रह सौ छिहत्तर में प्रकाशित हुई थी, ठीक है। देखिए अर्थव्यवस्था के अगर क्षेत्र की बात करें तो अर्थव्यवस्था के प्राथमिक क्षेत्र की बात करें तो प्राथमिक क्षेत्र क्या होते हैं इसमें आपके? प्राकृतिक संसाधनों के दोहन से जुड़ी समस्त गतिविधियां जैसे कृषि, पशुपालन, मत्स्य, खनन, उत्खनन, ठीक है। तो ये क्या है इसके अर्थव्यवस्था के क्षेत्र है, प्राथमिक क्षेत्र है, ठीक है। बात करें द्वितीय क्षेत्र की, कृषि जो अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र हैं वो हैं आपके औद्योगिक गतिविधियां जैसे विनिर्माण, निर्माण, गैस, विद्युत आपूर्ति, अन्य औद्योगिक क्षेत्र का में आते हैं आपके द्वितीय क्षेत्र में आते हैं, ठीक है। तृतीय क्षेत्र की अगर बात करें तो तृतीय क्षेत्र में आपके जो आते हैं विभिन्न प्रकार की सेवाएं जैसे बीमा, बैंकिंग, रियल एस्टेट, परिवहन, संचार, अन्य सेवा क्षेत्र का में आते हैं आपके तृतीय अर्थशास्त्र की जो व्यवस्था आती है उसके क्षेत्र में तृतीयक जो आते हैं आपके ये आते हैं, ठीक है। बात करें चतुर्थ की, अर्थव्यवस्था के क्षेत्र चतुर्थ क्या है? शिक्षा, खोज, अनुसंधान, ठीक है। पंचक की अगर बात करें तो पंचम है आपके उच्च किस्म की सेवाएं जैसे उच्च स्तर के सरकारी अधिकारी, कंपनियों के वरिष्ठ प्रबंधक, कानूनी सलाहकार इत्यादि, ठीक है। तो ये क्या है आपके उच्च पंचम अर्थव्यवस्था के क्षेत्र आते हैं, ठीक है। देखिए आगे बात करें, देखिए राज्य की भूमिका के आधार पर अर्थव्यवस्था का जो वर्गीकरण होता है उसकी बात करें तो इसमें होता है आपका तीन प्रकार, ठीक है। पूंजीवादी अर्थव्यवस्था, समाजवादी अर्थव्यवस्था और मिश्रित मिश्रित अर्थव्यवस्था, ठीक है। देखिए मिश्रित बात करें पूंजीवादी अर्थव्यवस्था की, देखिए पूंजीवादी अर्थव्यवस्था में आपका क्या होता है, इसमें आपका उत्पादन एवं वितरण साधनों पर निजी क्षेत्र का स्वामित्व होता है, ठीक है। जैसे आपका अमेरिका, ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था क्या है आपकी पूंजीवादी अर्थव्यवस्था है, ठीक है।
बात करें समाजवादी अर्थव्यवस्था की, तो समाजवादी अर्थव्यवस्था में उत्पादन एवं वितरण साधनों पर उत्पादन एवं साधनों पर राज्य का स्वामित्व होता है। उदाहरण के लिए क्यूबा, उत्तरी कोरिया की अर्थव्यवस्था का एक आपका समाजवाद अर्थ समाजवादी अर्थव्यवस्था का उदाहरण है, ठीक है। बात करें मिश्रित अर्थव्यवस्था की, तो मिश्रित अर्थव्यवस्था क्या होती है? मिश्रित अर्थव्यवस्था में आपकी पूंजीवादी और समाजवादी दोनों अर्थव्यवस्थाओं की विशेषता होती है। मौजूद उदाहरण का है आपका भारत की अर्थव्यवस्था कैसी है? मिश्रित अर्थव्यवस्था है, ठीक है। देखिए बात करें आर्थिक समृद्धि और आर्थिक विकास की। देखिए आर्थिक समृद्धि क्या होती है और आर्थिक विकास क्या होता है। देखिए आर्थिक समृद्धि आपकी किसी अर्थव्यवस्था में वस्तुओं वस्तुओं एवं सेवाओं के उत्पादन में वृद्धि को आर्थिक समृद्धि कहते हैं। यह मात्रक होती है और उसका संकेतक क्या होता है आपका? जीडीपी, जीएनपी प्रति व्यक्ति आय का होता है आपका आर्थिक समृद्धि होता है, ठीक है। बात करें आपका आर्थिक विकास की। देखिए आर्थिक विकास क्या होता है? आर्थिक विकास लोगों के जीवन में आर्थिक, सामाजिक, सांस्कृतिक, गुणात्मक एवं मात्रात्मक परिवर्तन से है, ठीक है। संकेतक क्या है इसके? मानव विकास सूचकांक एचडीआई, जीवन की भौतिक गुणवत्ता क्या है आपकी सूचकांक पी क्यू एल आई क्या है आपके आर्थिक विकास के उदाहरण है, ठीक है। देखिए मानक विकास सूचकांक जो एच डी आई है जिसे बोलते हैं, तो ये किसके प्रतिपादक कौन है? इसके हैं आपके पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे महबूब उल हक, ठीक है। पाकिस्तानी अर्थशास्त्री थे महबूब उल हक, ठीक है, जो एच डी आई के प्रतिपादक है, ठीक है। देखिए इसे जारी कौन करता है मानव विकास सूचकांक को? तो इसे आपका जारी करता है संयुक्त राष्ट्र विकास कार्यक्रम यूएनडीपी, ठीक है। इसके आयाम क्या है? स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर, ठीक है, इसके आयाम हैं। संकेतक की अगर बात करें तो संकेतक क्या होता है इसका? जन्म के समय जीवन प्रत्याशा, ठीक है, स्कूल अवधि के अनुमानित वर्ष, स्कूल अवधि के औसत वर्ष, प्रति व्यक्ति एकल राष्ट्रीय आय क्या है आपके एचडीआई के सूचकांक है, ठीक है। देखिए एचडीआई जो आपकी जारी होती है सर्वप्रथम जारी कब हुई थी आपकी? 1990 में, ठीक है। मानव विकास सूचकांक जो आपका जारी हुआ था सर्वप्रथम 1990 में, ठीक है। बात करें एच डी आई दो हज़ार इक्कीस बाईस की, तो एच डी आई दो हज़ार इक्कीस बाईस का सूचकांक क्या है आपका? इसमें कुल कितने देश शामिल थे? तो इसमें आपके एक सौ इक्यानवे देश शामिल थे, ठीक है। इसमें जो आपका शीर्ष स्थान पर कौन था, जो सबसे ऊपर था आपका स्विट्जरलैंड, अंतिम स्थान पर इसका दक्षिणी सूडान था, ठीक है। भारत की रैंकिंग स्कोर कितना था 2021-22 में? तो 132 इसका स्कोर था, ठीक है, 132 एचडीआई में भारत का स्कोर था, ठीक है।
देखिए भारत का जो विभाजन की अगर बात करें, देखिए भारत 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 में नियोजन का इतिहास की अगर बात करें, देखिए भारत में नियोजन की अगर बात करी जाए तो भारतीय नियोजन के पिता कौन है आपके? एम विश्वरेवैया, ठीक है, विश्व सेवरैया। दसवीं जो इनकी योजना थी, दसवीं जो योजना प्रस्तुत करी गई थी, ठीक है, भारतीय नियोजन की, ठीक है। देखिए राष्ट्रीय नियोजन समिति क्या है, ठीक है, राष्ट्रीय नियोजन समिति का गठन कब हुआ था आपका? 1938 में। इसके गठन करता थे सुभाष चंद्र बोस, ठीक है, सुभाष चंद्र बोस इसके गठन करता थे। अध्यक्ष कौन थे इसके? जवाहरलाल नेहरू इसके अध्यक्ष थे, ठीक है। देखिए भारतीय नियोजन का पिता किसे कहते हैं? तो एस विश्वेश्वरैया हो गया आपका। बॉम्बे प्लान क्या था? भारतीय भारत में नियोजन के इतिहास में बॉम्बे प्लान क्या था? तो प्रस्तुत बॉम्बे प्लान का प्रस्तुत वर्ष था 1944, ठीक है। इसके प्रस्तुतकर्ता कौन थे आपके? G D Birla, G R D Tata, Kasturi Bhai तथा लाल भाई उद्योगपति काय थे? बॉम्बे प्लान के प्रस्तुतकर्ता थे, ठीक है। देखिए बात करें गांधीवादी योजना की, गांधीवादी योजना क्या थी आपकी? तो गांधीवादी योजना जो है आपकी प्रस्तुत कब कर गई थी? 1944 में, ठीक है। प्रस्तुत करता थे इसके श्री नारायण, ठीक है। प्रस्तुत करता कौन थे इसके? श्री नारायण, ठीक है। जनवादी योजना, देखिए जनवादी योजना जो 1945 में प्रस्तुत करी गई थी, ठीक है। इसके प्रस्तुत करता थे एम एन राय, ठीक है। कौन थे? एम एन राय, ठीक है। बात करें सर्वोदय योजना की, सर्वोदय योजना की शुरुआत आपकी 1950 में करी गई थी। इसके प्रस्तुतकर्ता कौन थे? जयप्रकाश नारायण, ठीक है। अब बात करें राष्ट्रीय नियोजन, देखिए राष्ट्रीय नियोजन बोर्ड का जो गठन हुआ था आपका कब हुआ था? 1946 में, ठीक है। राष्ट्रीय नियोजन बोर्ड का गठन आपका 1946 में हुआ था और इसके जो अध्यक्ष थे आपके केसी नियोगी थे, ठीक है। कौन थे? केसी नियोगी राष्ट्रीय नियोजन आयोग के अध्यक्ष थे, ठीक है। इसी के सिफारिश पर क्या हुआ था? ये योजना आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। इसी के आधार पर क्या किया गया था? योजना आयोग का गठन किया गया था, ठीक है। बात करें योजना आयोग की, तो योजना आयोग का गठन आपका 15 मार्च 1950 को किया गया था। गठन मंत्रिमंडल के प्रस्ताव द्वारा संविधानोत्तर संस्था के द्वारा करा गया था, ठीक है। भंग कब किया गया है योजना आयोग को? तो योजना आयोग को 2014 में भंग किया गया है, ठीक है। प्रथम अध्यक्ष कौन थे योजना आयोग के? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू। प्रथम उपाध्यक्ष गुलजारी लाल नंदा, ठीक है। अंतिम उपाध्यक्ष जो थे इसके मोंटेक सिंह आहलूवालिया, कौन थे इसके? योजना आयोग के अध्यक्ष थे, ठीक है। देखिए भारत में राष्ट्रीय आय की गणना की अगर बात करी जाए, भारत में राष्ट्रीय आय की गणना, तो भारत में राष्ट्रीय आय की गणना केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सीएसओ द्वारा की जाती है, ठीक है। राष्ट्रीय प्रतिवर्ष सर्वेक्षण कार्यालय एनएसएसओ इस कार्य को सीएसओ की मदद से करता है, ठीक है। केंद्रीय सांख्यिकी कार्यालय सीएसओ की स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में करी गई थी, ठीक है। वर्ष 1900 में सीएसओ एवं एनएसओ का विलय करके सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय के अंतर्गत राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ की स्थापना करी गई थी, ठीक है। कब करी गई थी? उन 2019 में, ठीक है। वर्तमान 2015 से राष्ट्रीय आय के मापन के लिए आधार वर्ष आपका क्या है? 2011-12 है, ठीक है। भारत में राष्ट्रीय आय का सर्वप्रथम अनुमान किसने दिया था? दादा भाई नौरोजी ने अठारह सौ अड़सठ में लगाया था, ठीक है। देखिए, भारतीय राष्ट्रीय आय की गणना तीन विधियों से की जाती है, ठीक है। पहली है उत्पादन विधि, समस्त संसाधन द्वारा कुल अंतिम उत्पादन। दूसरी है आपकी आय विधि, समस्त संसाधन द्वारा अर्जित कुल आय, ठीक है। तीसरी है आपकी व्यय विधि, समस्त उपभोग व्यय का योग, ठीक है। देखिए, बात करें भारत में पंचवर्षीय योजनाओं का, पंचवर्षीय योजनाओं की, देखिए उन्नीस पहली पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ इक्यावन से छप्पन, लक्ष्य था इसका टू पॉइंट वन और इसकी उपलब्धि थी थ्री पॉइंट सिक्स, ठीक है। प्रमुख उद्देश्य क्या था इसका? कृषि, ठीक है। दूसरी पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ छप्पन से इकसठ थी और इसका लक्ष्य चार पॉइंट फाइव था और इसकी उपलब्धि जो हुई थी चार पॉइंट वन और इसका प्रमुख उद्देश्य था भारी उद्योग, ठीक है। तीसरी जो योजना अवधि थी आपकी वो थी उन्नीस सौ छियासठ से, ठीक है, उन्नीस सौ इकसठ से छियासठ तक। इसका जो लक्ष्य था पाँच पॉइंट सिक्स का था और उपलब्धि इसकी टू पॉइंट फाइव थी और इसका प्रमुख उद्देश्य कृषि एवं उद्योग था, ठीक है। देखिए, तीसरी योजना के बाद आपका योजना अवकाश रहा है उन्नीस सौ छियासठ से उन्नीस सौ उनहत्तर तक, ठीक है। चौथी पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ उनहत्तर से चौहत्तर तक थी। इसका जो लक्ष्य रखा गया था पाँच पॉइंट फाइव पॉइंट सेवन रखा गया था, लेकिन प्राप्त कितना हुआ था? थ्री पॉइंट थ्री इसका लक्ष्य प्राप्त कर सके थे, ठीक है। इस योजना का उद्देश्य था स्थिरता के साथ विकास एवं आत्मनिर्भरता की प्राप्ति, ठीक है। पांचवी पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ चौहत्तर से उन्नीस सौ अठहत्तर तक, इसका लक्ष्य रखा गया था फोर पॉइंट फोर और इसकी प्राप्ति हुई थी पाँच पॉइंट, ठीक है, जीरो इसकी प्राप्ति हुई थी। इसका उद्देश्य था गर्म गरीबी उन्मूलन और आत्मनिर्भरता निर्भरता की प्राप्ति, ठीक है। उसके बाद पांचवी के बाद आपकी अनवरत योजना, अनवरत योजना आपकी उन्नीस सौ अठहत्तर से अस्सी तक रही, ठीक है। उसके बाद आपकी आती है छठी पंचवर्षीय योजना, तो उन्नीस सौ अस्सी से पिचासी, इसका लक्ष्य रखा गया था फाइव पॉइंट टू और लक्ष्य प्राप्त हुआ था फाइव पॉइंट फोर, ठीक है। इसका उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन एवं रोजगार में वृद्धि, ठीक है। सातवीं पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ पिचासी से नब्बे और इसका जो लक्ष्य रखा गया था फाइव पॉइंट जीरो रखा गया था और इसका जो प्राप्ति हुई थी वो फाइव पॉइंट एट की हुई थी, ठीक है। इसमें क्या हुआ था आपका विकास, इसका उद्देश्य था विकास, आधुनिकीकरण, आत्मनिर्भरता तथा सामाजिक न्याय का उद्देश्य इसमें रखा गया था, ठीक है। उसके बाद आपका उन्नीस सौ नब्बे से सत्तानवे योजना अवकाश रहा है, ठीक है, योजना अवकाश रहा है। उसके बाद आपकी आठवीं पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ बयानवे से सत्तानवे, ठीक है।
इसका लक्ष्य रखा गया था 5.6 का, ठीक है, लेकिन प्राप्त कितना हुआ था? 6.7 इसका लक्ष्य प्राप्त हुआ था, ठीक है। इसका उद्देश्य था विभिन्न पहलुओं में मानव विकास, ठीक है, विभिन्न पहलुओं में क्या था आपका? मानव विकास, ठीक है। देखिए नौवीं पंचवर्षीय योजना आपकी उन्नीस सौ सत्तानवे से 2000 तक, ठीक है, उन्नीस सौ सत्तानवे से 2000 तक। इसका लक्ष्य रखा गया था 6.5, जो प्राप्त हुआ था 5.5, ठीक है। इसका उद्देश्य था न्यायपूर्ण वितरण एवं समता के साथ विकास, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी दस वर्ष दसवीं पंचवर्षीय योजना 2002 से 2007। इसका लक्ष्य रखा गया था 8.0 और इसका लक्ष्य प्राप्त हुआ था 6.6, ठीक है। इसका उद्देश्य जो था ये था आपका अगले 10 वर्षों में प्रति व्यक्ति आय दुगना करना, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना 2007 से 2012। इसका लक्ष्य रखा गया था 9.0 और इसके लक्ष्य की प्राप्ति हुई थी 8.0, ठीक है। इसका उद्देश्य था तीव्र एवं समावेशी विकास, ठीक है। उसके बाद आपकी बारहवीं पंचवर्षीय योजना 2012 से 17 तक, ठीक है। इसका लक्ष्य है आपका 8.0 और इसकी प्राप्ति कितनी हुई थी? 6.7, ठीक है। इसमें क्या था आपका उद्देश्य? तीव्र, धारणीय एवं अधिक समावेशी विकास था, ठीक है। देखिए बात करें नीति आयोग की, देखिए योजना आयोग को भंग करके क्या बनाया गया था आपका? नीति आयोग, ठीक है। इसकी स्थापना की बात करें तो 1 जनवरी 2015 को इसकी स्थापना करी गई थी, ठीक है। स्थापना 1 जनवरी 2015 को। पूरा नाम क्या है इसका? इसका नाम है national institution for transforming India, ठीक है, नीति आयोग, ठीक है। गठन कि, किस प्रकार किया गया था? केंद्रीय मंत्रिमंडल के प्रस्ताव द्वारा संविधानोत्तर गैर संवैधानिक संस्था है, ठीक है। बात करें इसकी परिचय की, देखिए परिचय क्या होता है इसका? देश का प्रमुख थिंक टैंक है, ठीक है। ये क्या है? देश का प्रमुख थिंक टैंक है। प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे इसके? अरविंद पनगढ़िया, ठीक है, अरविंद पनगढ़िया प्रथम इसके उपाध्यक्ष थे। अगर संरचना की बात करें तो इसका अध्यक्ष कौन होता है? भारत का प्रधानमंत्री होता है। किसका? नीति आयोग का। उपाध्यक्ष प्रधानमंत्री द्वारा कोई व्यक्ति हो सकता है, ठीक है। शासी परिषद क्या है? सभी राज्यों के मुख्यमंत्री, केंद्र शासित प्रदेशों के राज्यपाल और इसके प्रशासक, ठीक है। बात करें पूर्णकालिक सदस्य, देखिए पूर्णकालिक सदस्य अधिकतम पाँच होते हैं, ठीक है। कितनी है? पाँच है, ठीक है। अंशकालिक सदस्य की संख्या अधिकतम दो, ठीक है। अधिकतम कितनी होगी? दो होगी। पदेन सदस्य भारत सरकार के चार केंद्रीय मंत्री प्रधानमंत्री द्वारा नामित होंगे, ठीक है। विशेष आमंत्रित सदस्य इसमें जो होंगे आपके विशेष क्षेत्रों के विशेषज्ञ प्रधानमंत्री द्वारा नामित होंगे, ठीक है।
मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ केंद्र का सचिव स्तर का अधिकारी होगा। इसका जो मुख्य कार्यकारी अधिकारी होगा कौन होगा? केंद्र का सचिव स्तर का अधिकारी होगा, ठीक है। देखिए भारत को जो बांटा गया है, भारत में पंद्रह किसी कृषि जलवायु प्रदेशों में, बीस कृषि पारिस्थितिक प्रदेशों में बांटा गया है भारत को, ठीक है। भारत को पंद्रह कृषि जलवायु में और बीस कृषि पारिस्थितिक प्रदेशों में बांटा गया है, ठीक है। देखिए हरित क्रांति, हरित क्रांति की अगर बात करें तो हरित क्रांति का जो भारत में शुरुआत हुई थी वो हुई थी आपकी उन्नीस सौ सड़सठ से छियासठ से सड़सठ में हरित क्रांति क्या हुई थी, शुरुआत हुई थी, ठीक है। कहाँ से हुई थी? तो पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी यूपी भारत के प्रारंभिक क्षेत्र, ठीक है। कौन से थे? पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी यूपी, ठीक है। अगर हरित क्रांति शब्द को सर्वप्रथम किसने किया था प्रयोग? विलियम गेंड ने। किसने किया था? विलियम गेंड ने, ठीक है। हरित क्रांति के जनक विश्व में तो थे नॉर्मन ई बोरलॉग, ठीक है। विश्व में हरित क्रांति के जनक नॉर्मन ई बोरलॉग अमेरिका कृषि वैज्ञानिक थे, ठीक है। भारत में जो माना जाता है हरित क्रांति के जनक एम एस स्वामीनाथन को माना जाता है, ठीक है। इसके प्रमुख घटक की बात करें इस हरित क्रांति की, तो इसमें क्या था? उन्नत बीज, रासायनिक उर्वरक, कीटनाशक, खरपतवार नाशक, सिंचाई, साख सुविधा का इसमें प्रमुख घटक था, ठीक है। देखिए हरित क्रांति के प्रभाव क्या हुए? हरित क्रांति के दो प्रकार के प्रभाव पड़े, एक नकारात्मक और एक सकारात्मक, ठीक है। सकारात्मक क्या था? कृषि उत्पादन में वृद्धि, खाद्य आत्मनिर्भरता, गेहूं चावल के उत्पादन में सर्वाधिक वृद्धि, ठीक है। इसके नकारात्मक प्रभाव क्या हुए? अत्यधिक जल दोहन, मृदा लवणता में वृद्धि, कृषि प्रतिरूप में बदलाव आया, ठीक है, हरित क्रांति के कारण, ठीक है। चलिए आगे बात करें, देखिए ऑपरेशन फ्लड। ऑपरेशन फ्लड क्या था? तो ऑपरेशन फ्लड जो था देश में दुग्ध उत्पादन बढ़ाना था, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था? देश में दुग्ध उत्पादन बढ़ाना था, ठीक है। इसके शुभारंभ क्या किया था? 1970 में, ठीक है। 1970 में इसका शुरुआत कर गई थी। और इसके जो जनक थे आपके वर्गीज कुरियन थे। कौन थे? वर्गीज कुरियन थे, ठीक है। शुभारंभ स्थल की बात करें तो ये आपका आनंद गुजरात से हुआ था, ठीक है। कहाँ से हुआ था? आनंद गुजरात से, ठीक है। देखिए प्रधानमंत्री की आर्थिक अध्यक्षता वाली आर्थिक मामलों में मंत्रिमंडल समिति प्रतिवर्ष कुल 23 फसलों का न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी क्या करती है? घोषित करती है, जिसमें सात खाद्यान्न फसलें, पाँच दलहनी फसलें, पाँच तिलहनी फसलें, चार वाणिज्यिक फसलें, गन्ना, कपास, जूट और नारियल शामिल होते हैं, ठीक है। उसका क्या करती है? प्रतिवर्ष एमएसपी निर्धारित करती है, ठीक है। फसलों पर न्यूनतम समर्थन मूल्य एमएसपी की सिफारिश कृषि लागत पर एवं मूल्य आयोग सीएसीपी करता है, ठीक है। कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की स्थापना जनवरी 1965 में कृषि मूल्य आयोग के नाम से करी गई थी, ठीक है, जिसका वर्ष उन्नीस में नाम क्या कर दिया गया था? बदलकर कृषि लागत एवं मूल्य आयोग कर दिया गया था, ठीक है।
देखिए, यह कृषि किसान कल्याण मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है। इसका मुख्यालय कहाँ है आपका? नई दिल्ली में, ठीक है। देखिए, भारत में कृषि क्रांतियों की अगर बात करें, कृषि क्रांति और उसमें संबंधित क्षेत्र की, तो हरित क्रांति का संबंध किससे है आपका? खाद्यान्न उत्पादन से। श्वेत क्रांति आपका दुग्ध उत्पादन से, नीली क्रांति आपका मत्स्य उत्पादन, लाल क्रांति आपकी अंडा एवं मांस उत्पादन, गुलाबी क्रांति प्याज, झींगा, मछली, औषधि एवं फार्म्यूलिक्स उत्पादन से, ठीक है। सुनहरी क्रांति आपकी बागवानी, शहद एवं फल उत्पादन से, धूसर क्रांति आपकी रासायनिक उर्वरक उत्पादन से, रजत क्रांति अंडा कुक्कुट उत्पादन से, ठीक है। पीली या पीली क्रांति आपकी तिलहन उत्पादन से, स्वर्ण रेखा क्रांति आपकी जूट या पटसन उत्पादन से, रजत रेशा क्रांति जो है आपकी कपास उत्पादन से, ठीक है। गोल क्रांति आलू उत्पादन से, हरित सेना क्रांति बांस उत्पादन से, ठीक है। मूक क्रांति मोटे अनाज उत्पादन से, बादामी क्रांति मसाला उत्पादन से, ठीक है। बात करें आगे सूक्ष्म, लघु, मध्यम और उद्योगों का वर्गीकरण के, ठीक है। सूक्ष्म, लघु और जो मध्यम उद्योगों का वर्गीकरण किया गया है और उनके उद्यम में सेवा उद्यम क्या है। देखिए, सूक्ष्म क्या होते हैं उद्योग अगर बात करें तो इसमें क्या होता है, प्लांट एवं मशीनरी उपकरण में निवेश एक करोड़ रुपए तक और वार्षिक टर्नओवर जो होता है वो पाँच करोड़ तक होता है, ठीक है। बात करें लघु की, तो लघु में आपका विनिर्माण उद्योग की अगर बात करें तो प्लांट एवं मशीनरी और उपकरण में निवेश एक करोड़ से दस करोड़ रुपए तक होता है और वार्षिक टर्नओवर आपका पाँच करोड़ से पचास करोड़ रुपए तक होता है, ठीक है। बात करें मध्यम, देखिए मध्यम वर्गीकरण की बात करें उद्योग की, तो इसमें जो होता है आपका प्लांट एवं मशीनरी उपकरण निवेश कितना होता है, दस से पचास करोड़ रुपए तक और वार्षिक टर्नओवर दो पचास से दो सौ पचास करोड़ रुपए तक होता है, ठीक है। आगे बात करें महारत्न और नवरत्न, देखिए महारत्न, नवरत्न और मिनी रत्न कंपनियां क्या होती हैं। देखिए केंद्रीय लोक उपक्रम विभाग द्वारा सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों को महारत्न, नवरत्न एवं क्या कहते हैं मिनी रत्न की श्रेणियों में वर्गीकृत किया गया है, ठीक है। महारत्न कंपनियों की कुल संख्या कितनी है, बारह है, ठीक है। नवरत्न कंपनियों की जो संख्या है वो कितनी है, वो भी बारह है। मिनी रत्न कंपनियों की जो कुल संख्या वो कितनी है, चौहत्तर है, ठीक है। मिनी रत्न कंपनियों की संख्या कितनी है, चौहत्तर है, ठीक है। श्रेणी फर्स्ट में आपकी बासठ कंपनियां हैं और श्रेणी टू में आपकी बारह कंपनियां हैं, ठीक है। देखिए महारत्न कंपनियों की अगर बात करूं तो महारत्न कंपनियां कितनी हैं आपकी, बारह है, ठीक है। कौन कौन सी हैं, पहली आपकी एनटीपीसी मतलब नर्मल national thermal power corporation limited, ठीक है। इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी, उन्नीस सौ पचहत्तर में, और इसका जो मुख्यालय आपका नई दिल्ली में है, ठीक है। दूसरी आपकी तेल शोधक एवं प्राकृतिक गैस ओ ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी? 1956 में, और इसका मुख्यालय आपका देहरादून में, ठीक है। आगे बात करें भारतीय इस्पात प्राधिकरण सेल की, तो सेल की स्थापना आपकी 1974 में हुई थी और इसका मुख्यालय कहाँ आपका? नई दिल्ली में, ठीक है। बात करें कोल इंडिया लिमिटेड की, सीआईएल की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी आपकी? 1975 में, ठीक है, और इसका मुख्यालय कहाँ आपका? कोलकाता में, ठीक है। इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी आपकी? तो ये हुई थी आपकी उन्नीस सौ उनसठ में और इसका मुख्यालय आपका नई दिल्ली में, ठीक है। Gas authority of India limited जिसे बोलते हैं गैल, ठीक है, तो गैल की स्थापना कब हुई थी आपकी? उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ आपका? नई दिल्ली में। बात करें आगे भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड, ठीक है, भेल की अगर बात की जाए तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौंसठ में और उसका मुख्यालय कहाँ पर? नई दिल्ली में, ठीक है। बात करें भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड की, बीपीसीएल की, तो इसकी स्थापना आपकी 1977 में हुई थी, ठीक है, और इसका मुख्यालय कहाँ आपका? मुंबई में, ठीक है। बात करें आगे power grid corporation of India PGCIL की, तो इसकी स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ नवासी में, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ है? नई दिल्ली में। आगे बात की जाए पावर फाइनेंस कॉरपोरेशन पीएफसी की, तो इसकी स्थापना हुई थी आपकी उन्नीस सौ छियासी में, ठीक है, इसका मुख्यालय कहाँ आपका? नई दिल्ली में। ग्रामीण विद्युत विद्युतीकरण निगम की, देखिए ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड की स्थापना आरईसी की स्थापना कब हुई थी आपकी? उन्नीस सौ उनहत्तर में, और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? नई दिल्ली में, ठीक है। देखिए प्रमुख औद्योगिक वित्त संस्थानों की अगर बात करें स्थापना, देखिए वित्त संस्थान कौन सी है आपकी? भारतीय औद्योगिक वित्त निगम आईएफसीआई की स्थापना कब हुई थी आपकी? 1948 में। भारतीय औद्योगिक साख निवेश लिमिटेड की स्थापना कब हुई थी आईसीआईसीआई की? तो इसकी स्थापना हुई थी आपकी 1955 में, ठीक है। बात करें भारतीय औद्योगिक विकास बैंक आईडीबीआई की स्थापना कब हुई थी आपकी? उन्नीस सौ चौंसठ में, ठीक है। भारतीय इकाई विन्यास यूटीआई की स्थापना कब हुई थी आपकी? उन्नीस सौ चौंसठ में, ठीक है। भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक आईआईबीआई की स्थापना कब हुई थी आपकी? उन्नीस सौ इकहत्तर में, ठीक है। राष्ट्रीय आवास बैंक एनएचबी की स्थापना हुई थी आपकी उन्नीस सौ अट्ठासी में, ठीक है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक सिडबी की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ नब्बे में, ठीक है। देखिए कुछ महत्वपूर्ण तथ्य की अगर बात करें तो विदेशी मुद्रा विनिमय अधिनियम फेरा 1973 को जनवरी 1974 को लागू किया गया था, ठीक है। विदेशी मुद्रा प्रबंधन अधिनियम फेमा 1999 को 1 जून 2000 को लागू किया गया था, ठीक है। भारत में विशेष आर्थिक क्षेत्र सेज नीति पहली बार 1 अप्रैल 2000 को लागू करी गई थी, ठीक है। भारत में एशिया का पहला निर्यात प्रसंस्करण क्षेत्र ईएफजी को वर्ष 1965 में गुजरात के कांडला में स्थापित करा गया था, ठीक है। औद्योगिक नीति उन्नीस सौ इक्यावन द्वारा भारत सरकार ने जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को नई आर्थिक नीति की घोषणा करी थी, ठीक है। इसके देश में उदारीकरण, निजीकरण और वैश्वीकरण एलपीजी की शुरुआत हुई थी, ठीक है। बात करें आगे, रंगाराजन समिति की सिफारिश के आधार पर वर्ष 2016-17 में के बजट से योजनागत गैर योजनागत व्यय के वर्गीकरण को समाप्त कर दिया गया था, ठीक है। कब? 2016-17 में। देखिए बात करें जीएसटी की, तो जीएसटी क्या है आपकी? एक अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। जीएसटी क्या है आपका? एक अप्रत्यक्ष कर है। पूरा नाम इसका क्या है? वस्तु एवं सेवा कर, ठीक है। पूरा नाम क्या है इसका? वस्तु एवं सेवा कर। इसका उद्देश्य क्या है? एक देश एक कर प्रणाली लागू करना है, ठीक है। जीएसटी का क्या है? एक देश एक कर प्रणाली लागू करना है, ठीक है। जीएसटी कब लागू हुई थी आपकी? 1 जुलाई 2017 को लागू हुई थी, ठीक है। लागू कब किया, किसके आधार पर किया गया था? एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के द्वारा इसको लागू किया गया था, ठीक है। देखिए जीएसटी में शामिल जो अप्रत्यक्ष कर हैं, राज्य वेट आपका केंद्रीय उत्पाद शुल्क। देखिए जीएसटी में शामिल अप्रत्यक्ष कर की अगर बात करूं तो केंद्र सर, राज्य सरकार के जो कर हैं इसमें राज्य वेट, मनोरंजन कर, प्रवेश कर, विलसता कर, ठीक है, लॉटरी सट्टेबाजी जुए पर कर, ठीक है, वस्तु एवं सेवाओं की आपूर्ति पर राज्य उपकर एवं अधिभार, विज्ञापन कर और क्रय कर, ठीक है, ये कायम है आपके अप्रत्यक्ष कर में, ठीक है। केंद्र सरकार के कर की बात करें तो केंद्रीय उत्पाद शुल्क, अतिरिक्त उत्पाद शुल्क, सेवा कर, सीमा शुल्क, वस्तु एवं सेवाओं की आपूर्ति पर उपकर एवं अधिभार, ठीक है। देखिए जीएसटी परिषद आपका किसमें है? अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में, ठीक है। जीएसटी परिषद अनुच्छेद कायम है आपका अनुच्छेद दो सौ उन्यासी ए में। इसके अध्यक्ष जो होते हैं आपके कौन होते हैं? केंद्रीय वित्त मंत्री होते हैं, ठीक है। किसके? जीएसटी के। उपाध्यक्ष राज्य सरकार के वित्त मंत्रियों के बीच से निर्वाचित होते हैं, ठीक है। सदस्य केंद्रीय राज्य वित्त मंत्री तथा सभी राज्यों के वित्त मंत्री इसके सदस्य होते हैं, ठीक है। गणपूर्ति की बात करें तो कुल सदस्यों का 50% इसमें होता है। वोटिंग पावर क्या है? वोटिंग पावर केंद्र सरकार के पास एक तिहाई और राज्य सरकार के पास दो तिहाई है, ठीक है। इसका निर्णय कहता कैसे होता है? तो तीन बटा चार बहुमत से इसका निर्णय होता है, ठीक है।
देखिए जीएसटी दरें जो हैं आपकी कितनी है, एक पाँच परसेंट है, एक बारह परसेंट है और एक अट्ठारह परसेंट और एक अट्ठाईस परसेंट, ठीक है। चार प्रकार की जीएसटी दरें हैं, ठीक है। देखिए बेट, बेट की बात करें तो बेट है क्या? बेट आपका जो है, बेट का पूरा नाम है मूल्यावर्तित कर, वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है। इसका बेट का पूरी फुल फॉर्म क्या है? वैल्यू एडेड टैक्स, ठीक है। देखिए बेट जो है आपका किसके सिफारिश करता था, किसकी उस पर लागू किया गया था बेट? चेलैया समिति उन्नीस सौ इक्यावन के द्वारा लाया गया था, ठीक है। बेट का शुभारंभ एक अप्रैल 2005 को किया गया था, ठीक है। बेट का शुभारंभ एक अप्रैल 2005 को किया गया था, ठीक है। लागू करने वाला प्रथम राज्य कौन था बेट को? हरियाणा, एक अप्रैल 2003 से इसमें लागू किया गया था, ठीक है। देखिए कर का प्रकार जो होता है आपका अप्रत्यक्ष कर, ठीक है। कर का प्रकार क्या है, क्या है आपका ये बेट एक अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है। लागू करने वाला अंतिम राज्य कौन सा था आपका? उत्तर प्रदेश, ठीक है। अंतिम राज्य कौन था बेट लागू करने वाला? उत्तर प्रदेश, एक जनवरी 2008 से, ठीक है। देखिए बात करें आरबीआई, देखिए आरबीआई की अगर बात की जाए बैंक दर, ठीक है, अगर बात करें बैंक दर, देखिए आरबीआई की अगर बात करें तो आरबीआई की साख नियंत्रण की विधियाँ क्या होती हैं? देखिए एक होती है आपकी रेपो दर, ठीक है, इसमें क्या होती है एक रेपो दर। रेपो दर क्या होती है? वह ब्याज जिस पर आरबीआई अन्य बैंकों को अल्पकालीन क्या है, ऋण देता है, ठीक है। और बैंक दर क्या होती है? बैंक दर वह होती है वह ब्याज दर जिस पर आरबीआई अन्य बैंकों को दीर्घकालीन ऋण देता है, ठीक है। रिवर्स रेपो दर, देखिए रिवर्स रेपो दर क्या होती है? रिवर्स रेपो दर होती है वह ब्याज दर जिस पर आरबीआई अन्य बैंकों से अल्पकालीन ऋण लेता है, ठीक है। बात करें नगद आरक्षी, ठीक है, जिसे बोलते हैं सीआरआर, ठीक है। नगर नगद आरक्षी अनुपात सीआरआर क्या होता है? ये होता है आपका बैंकों को अपने कुल जमा का एक निश्चित भाग आरबीआई के पास नगद रखना पड़ता है, इसी को हम क्या कहते हैं? सीआरआर कहते हैं, ठीक है। एक होता है आपका एसएलआर, जिसे बोलते हैं वैधानिक तरलता अनुपात, ठीक है। इसमें क्या होता है, बैंकों को अपने जमा का एक निश्चित भाग अपने पास सदैव जमा कोष के रूप में रखना पड़ता है, ठीक है। इसे क्या कहते हैं हम? एसएलआर कहते हैं, ठीक है, वैधानिक तरलता अनुपात, ठीक है। तो ये आरबीआई की साख की नियंत्रण की विधियां हैं, ठीक है। देखिए बात करें आगे बैंकिंग के महत्वपूर्ण तथ्य, देखिए भारत में जो बैंक स्थापित हुई थी, देखिए भारत में स्थापित प्रथम बैंक कौन सी थी आपकी? बैंक ऑफ हिंदुस्तान सत्रह सौ सत्रह, सत्रह सौ सत्तर कोलकाता में, ठीक है। उसके बाद आपकी प्रेसिडेंसी बैंक, ठीक है, जिसे इसमें क्या होती है आपकी तीन बैंक, ठीक है। कहाँ पर? बैंक ऑफ बंगाल 1806 में, बैंक ऑफ बॉम्बे 1840 में, ठीक है, बैंक ऑफ मद्रास 1843 में, ठीक है। वर्ष 1921 में तीनों प्रेसिडेंसी बैंकों को मिलाकर इंपीरियल बैंक, ठीक है, ऑफ इंडिया की स्थापना करी गई थी। कब करी गई थी? 1921 में, ठीक है। देखिए इंपेरियल बैंक ऑफ इंडिया का राष्ट्रीयकरण कब किया गया था? 1 जुलाई 1955 को, ठीक है। बाद में इसका नाम रखा गया था भारतीय स्टेट बैंक, ठीक है। भारतीयों द्वारा संचालित पहला बैंक था अवध कमर्शियल बैंक, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी अठारह सौ इक्यासी में, ठीक है। पूर्ण रूप से पहला भारतीय बैंक था पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है। पूर्ण रूप से पहला बैंक था भारतीय भारत का पंजाब नेशनल बैंक, ठीक है। इसकी स्थापना हुई थी आपके अठारह सौ चौरानवे में, ठीक है। देखिए रिजर्व बैंक की अगर बात करें तो रिजर्व बैंक की स्थापना किसकी सिफारिश पर की गई थी? तो ये करी गई थी हिल्डन, हिल्टन यंग समिति ने करी थी, ठीक है। भारत का केंद्रीय बैंक है आरबीआई, ठीक है। इसकी स्थापना 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई एक्ट 1934 के द्वारा करी गई थी, ठीक है। इसका मुख्यालय आपका मुंबई में। राष्ट्रीयकरण जो हुआ था 1 जनवरी उन्नीस सौ उनचास को हुआ था। म्यांमार बर्मा के केंद्रीय बैंक के रूप में कार्य किया उन मार्च उन्नीस सौ सैंतालीस तक, ठीक है। पाकिस्तान के केंद्रीय बैंक के रूप में कब तक कार्य किया? 30 जून 1948 तक। प्रथम गवर्नर थे ओरसबान इस्मत, ठीक है। आरबीआई के प्रथम गवर्नर ओरसबान इस्मत, प्रथम भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख, ठीक है। भारतीय गवर्नर सी डी देशमुख। बैंकों का राष्ट्रीयकरण प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के कार्यकाल में हुआ था, ठीक है। पहली बार हुआ था 19 जुलाई उन्नीस सौ उनहत्तर को 14 बड़े बैंकों का। दूसरी बार हुआ था 15 अप्रैल 1980 को 6 बड़े बैंकों का, ठीक है। बंधन बैंक, देखिए बंधन बैंक की स्थापना की बात करें तो बंधन बैंक की स्थापना 2001 में, इसका मुख्यालय कहाँ आपका? कोलकाता में, ठीक है। भारतीय महिला बैंक, भारतीय महिला बैंक की स्थापना आपकी 19 नवंबर 2013 को करी गई थी, मुख्यालय इसका नई दिल्ली में, ठीक है। एसबीआई में कब विलय हुआ इसका? 1 अप्रैल 2017 को भारतीय महिला बैंक का विलय हो गया, ठीक है। देखिए बैंकों के विलय की अगर बात करें तो बैंकों का विलय वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में न्यू बैंक ऑफ इंडिया का पंजाब नेशनल में विलय हुआ था, ठीक है। उन्नीस सौ तिरानवे में न्यू बैंक ऑफ इंडिया का पंजाब में विलय हुआ था। 1 अप्रैल 2017 को जो विलय हुआ था आपका State Bank of Bikaner and Jaipur का, स्टेट बैंक ऑफ पटियाला का, स्टेट बैंक ऑफ मैसूर का, स्टेट बैंक ऑफ ट्रावनकोर का, भारतीय महिला बैंक का विलय किसमें हो गया था आपका? इनका स्टेट बैंक में सबका विलय कर दिया गया था, ठीक है। बात करें 1 अप्रैल 2019 को, देखिए 1 अप्रैल 2019 को विजया बैंक और देना बैंक को मिलाकर बैंक ऑफ बड़ौदा में कर दिया गया था, ठीक है, इनका विलय कर दिया गया था। 1 अप्रैल 2020 को ओरिएंटल बैंक ऑफ कॉमर्स का यूनाइटेड बैंक इंडिया का विलय पंजाब नेशनल में कर दिया गया था, ठीक है।
सिंडिकेट बैंक का विलय केनरा बैंक में कर दिया गया था। इलाहाबाद बैंक का, इलाहाबाद बैंक का आपका इंडियन बैंक में विलय कर दिया गया था और आंध्रा बैंक का और कॉरपोरेशन बैंक का आपका यूनियन बैंक ऑफ इंडिया में कर दिया गया था, ठीक है। देखिए भारत में सार्वजनिक बैंकों की कुल संख्या कितनी है? बारह है, ठीक है, कितनी है? बारह है। भारत का सबसे बड़ा बैंक है आपका भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा निजी क्षेत्र का बैंक जो है आपका एचडीएफसी। क्रेडिट कार्ड जारी करने वाला भारतीय बैंक कौन था आपका? सेंट्रल बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। म्यूचुअल फंड शुरू करने वाला पहला भारतीय बैंक तो भारतीय स्टेट बैंक। विदेशी लंदन शाखा खोलने वाला पहला भारतीय बैंक बैंक ऑफ इंडिया, ठीक है। देखिए बात करें भारत में प्रमुख भारतीय बैंक की स्थापना की तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना एक अप्रैल 1935, भारतीय स्टेट बैंक की स्थापना एक जुलाई 1955, पंजाब नेशनल बैंक की स्थापना उन्नीस सौ अठारह सौ चौरानवे, बैंक ऑफ बड़ौदा की स्थापना आपकी 20 जुलाई 1908 को, इंडियन बैंक की स्थापना 1907 में, यूको बैंक की स्थापना 1943 में, यूनियन बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना 1919 में, राष्ट्रीय कृषि एवं ग्रामीण विकास बैंक नाबार्ड की स्थापना 12 जुलाई 1982 को, क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक की स्थापना 2 अक्टूबर 1975 को, ठीक है। आयात निर्यात बैंक एग्जिम बैंक की स्थापना 1982 में, राष्ट्रीय आवास बैंक की स्थापना 9 जुलाई 1988 को, इंडियन इंडस्ट्रियल क्रेडिट एवं investment bank corporation of India ICI की स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे में, ठीक है। हाउसिंग डेवलपमेंट फाइनेंस कॉरपोरेशन की एचडीएफसी की स्थापना जो हुई थी आपकी उन्नीस सौ चौरानवे में हुई थी, ठीक है। एक्सिस बैंक की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे में हुई थी, ठीक है। देखिए राजकोषीय नीति की अगर बात करें तो राजकोषीय घाटा क्या है? देखिए राजकोषीय घाटा जो है आपका कुल राजस्व प्राप्तियाँ प्लस कुल गैर ऋण पूंजीगत प्राप्तियाँ, ठीक है, माइनस कुल व्यय। प्राथमिक घाटा क्या है? प्राथमिक घाटा राजकोषीय घाटा माइनस ब्याज अदायगी। राजस्व घाटा की बात करें तो राजस्व घाटा जो है आपका कुल राजस्व व्यय माइनस कुल राजस्व आय। प्रभावी राजस्व घाटा की बात करें तो राजस्व घाटा माइनस राज्यों को दिया गया विकास का अनुदान, ठीक है। बजटीय घाटा क्या है? कुल व्यय और कुल प्राप्तियां, ठीक है, कुल व्यय माइनस कुल प्राप्तियां। आगे बात करें बजट के महत्वपूर्ण तथ्य की। देखिए बजट के महत्वपूर्ण तथ्य जो होते हैं आपके, आय व्यय को विस्तृत विवरण को बजट कहते हैं, ठीक है। आय व्यय के विस्तृत विवरण क्या कहते हैं हम? बजट कहते हैं। भारतीय संविधान में जो है आपका बजट को वार्षिक वित्तीय विवरण अनुच्छेद 112 में कहा गया है, ठीक है। देखिए बजट का निर्माण वित्त मंत्रालय तथा अन्य नीति आयोग के की सहायता से करता है, ठीक है। बजट आपका वित्तीय वर्ष 1 अप्रैल से 31 मार्च तक प्रस्तुत होता है, ठीक है। बजट पेश करने के 75 दिन के अंदर बजट का पारित होना आवश्यक होता है, ठीक है।
भारत में पहला बजट ब्रिटिश अर्थशास्त्री जेम्स विल्सन ने वर्ष 1860 में प्रस्तुत किया था, ठीक है। देखिए, भारत का पहला बजट 26 नवंबर 1947 को प्रस्तुत किया गया था, ठीक है। उस टाइम तत्कालीन वित्त मंत्री कौन थे आपके? आर के षणमुखम चेट्टी थे, ठीक है। अब तक सर्वाधिक बार 10 बार जो बजट प्रस्तुत हुआ है वो मोरारजी देसाई ने बजट पेश किया है, ठीक है। एक वर्ष समिति की सिफारिश के आधार पर 1924 से आम बजट और रेल बजट अलग-अलग पेश करने की परंपरा शुरू हुई थी, ठीक है। एक फरवरी 2017 से रेल बजट को आम बजट से के साथ पुनः पेश किया जाने लगा, ठीक है। कब से? एक फरवरी 2017 से, ठीक है। देखिए, मुद्रा स्फीति क्या होती है? मुद्रा स्फीति आपकी जो होती है वस्तु एवं सेवाओं की कीमतों में निरंतर होने वाली वृद्धि को क्या कहते हैं? मुद्रास्फीति कहते हैं, ठीक है। मुद्रास्फीति की स्थिति में वस्तु एवं सेवाओं की कीमत बढ़ती है और मुद्रा मूल्य कम होता है, ठीक है। मुद्रास्फीति के मापन का आधार जो है आपका थोक मूल्य सूचकांक, ठीक है, होलसेल प्राइस इंडेक्स और आपका उपभोक्ता मूल्य सूचकांक, ठीक है, कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स। देखिए, थोक मूल्य सूचकांक की अगर बात करें तो यह सूचकांक वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, उद्योग एवं आंतरिक व्यापार प्रोत्साहन विभाग डीपीटीआई के आर्थिक सलाहकार कार्यालय द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। वर्तमान में कब चालू हुआ था? मई 2017 में, ठीक है। इस सूचकांक की गणना के लिए वर्ष 11-12 को आधार वर्ष बनाया गया, ठीक है। इसमें कुल छह सौ सत्तानवे वस्तुओं की कीमतों को शामिल किया जाता है, ठीक है। इसमें प्राथमिक वस्तुएं जो हैं आपकी 117 हैं, ईंधन और ऊर्जा 16 हैं, विनिमय उत्पाद आपके पाँच सौ चौंसठ शामिल हैं, ठीक है। बात करें उपभोक्ता मूल्य सूचकांक की, सीपीआई की अगर बात करें तो यह सूचकांक क्या होता है? सांख्यिकी एवं कार्यक्रम क्रियान्वयन मंत्रालय के द्वारा राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय एनएसओ द्वारा जारी किया जाता है। इसकी गणना वस्तुओं की खुदरा कीमतों के आधार पर की जाती है, ठीक है। इसमें वस्तुओं के साथ साथ मनोरंजन, स्वास्थ्य, परिवहन, संचार आदि सेवा को भी शामिल किया जाता है, ठीक है। इसकी गणना के तीन अलग-अलग सूचकांक बनाए जाते हैं। पहला होता है इसमें ग्रामीण क्षेत्र के लिए सीपीआईआर, दूसरा होता है शहरी क्षेत्र के लिए सीपीयू, तीसरा होता है संयुक्त रूप से सीपीआईसी होता है, ठीक है। देखिए, नोट करने वाली बात एक है, नया उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सीपीआई फरवरी 2011 में जारी किया गया था, ठीक है, जिसमें वर्ष 2012 को आधार वर्ष बनाया गया था, ठीक है। औद्योगिक श्रमिकों, कृषि श्रमिकों और ग्रामीण श्रमिकों के लिए उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सीपीआई श्रम ब्यूरो द्वारा जारी किया जाता है, ठीक है। श्रम ब्यूरो श्रम एवं रोजगार मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करता है, ठीक है। भारत में मुद्रा स्फीति का मापन थोक मूल्य सूचकांक डब्ल्यूपीआई के आधार पर किया जाता है, ठीक है।
देखिए, विकसित देशों में मुद्रास्फीति का मापन उपभोक्ता मूल्य सूचकांक सीपीआई के आधार पर किया जाता है, ठीक है। देखिए, बात करें गरीबी, गरीबी क्या होती है? गरीबी एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति अपने पास उपलब्ध संसाधनों से अपनी न्यूनतम आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाता है। इनमें न्यूनतम आवश्यकताओं में भोजन, कपड़ा, मकान, शिक्षा, स्वास्थ्य संबंधी न्यूनतम मानवीय आवश्यकताओं को शामिल किया जाता है, ठीक है। भारत में गरीबी का अनुमान एनएसएसओ के परिवार उपभोग व्यय सर्वे के आधार पर लगाया जाता है, ठीक है। योजना आयोग अब नीति आयोग द्वारा उपभोग व्यय स्तर शहरी क्षेत्रों में प्रति व्यक्ति 2100 कैलोरी प्रतिदिन तथा ग्रामीण क्षेत्रों में 2400 कैलोरी प्रतिदिन गरीबों की रेखा निर्धारित करी गई है, ठीक है। अलग समिति ने मात्र पोषक तत्वों की आवश्यकता के आधार पर गरीबी रेखा का निर्धारण किया है, ठीक है। नगरीय क्षेत्रों में बीपीएल परिवारों की पहचान के लिए हाशिम समिति का गठन की गई थी। इसने अपनी रिपोर्ट दिसंबर 2012 में प्रस्तुत करी थी, ठीक है। सुरेश तेंदुलकर समिति ने 2004-5 में न्यूनतम आवश्यकताओं को टोकरी का विचार दिया था, ठीक है। इसमें क्या था, तेंदुलकर समिति 2011-12 के अनुसार 2011-12 में भारत का गरीबी का स्तर कितना था, 21.9 प्रतिशत था। सी रंगाराजन समिति 2012 के अनुसार आपका 2011 में भारत में 29.5 प्रतिशत लोग गरीब थे, ठीक है। गरीबी की संस्कृति का विचार ऑस्कर लुईस ने के द्वारा दिया गया है, ठीक है। आय की विषमता का मापन लॉरेंज वक्र द्वारा किया जाता है। निर्धनता की दशक के अवधारणा का प्रतिपादन रेगनर नक्शे ने वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में अपनी पुस्तक problem of the capital formation in under developed countries में प्रकाशित किया था, ठीक है। देखिए भारतीय बात करें सेबी की, देखिए सेबी का पूरा रूप होता है आपका security and exchange board of India, यानी कि भारतीय प्रतिभूति एवं विनिमय बोर्ड, ठीक है। इसकी स्थापना आपकी 12 अप्रैल 1988 को हुई थी। राष्ट्रीयकरण इसका 30 जनवरी उन्नीस सौ बयानवे को हुआ था। मुख्यालय इसका मुंबई में है। देखिए इसका अगर बात करें पूंजी बाजार क्या इसका नियम, इसका कार्य क्या है, पूंजी बाजार का नियमन करना प्रमुख कार्य है, ठीक है। प्रवर्तक क्या है इसके, अगर उनकी बात करें तो आईडीबीआई, आईसीआई, आईएफसीआई इसके प्रमुख प्रवर्तक कंपनियां हैं, ठीक है। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज बीएसई की अगर बात करें तो इसकी स्थापना आपकी 1875 में हुई थी। यह 30 बड़ी कंपनियों के शेयर मूल्यों को दिखाता है, ठीक है। यह एशिया का सबसे पुराना स्टॉक एक्सचेंज है। कौन आपका? बीएसई, ठीक है, बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। इसका मुंबई, मुंबई के दलाल स्ट्रीट में इसका यह क्या है, मुंबई के दलाल स्ट्रीट में स्थित है। कौन? बीएसई, ठीक है।
देखिए अगर बात करी जाए नेशनल स्टॉक एक्सचेंज की, एनएससी की अगर बात करें तो इसकी स्थापना आपकी उन्नीस सौ बयानवे में की गई थी फेरवानी समिति की सिफारिश के आधार पर, ठीक है। इसमें क्या होता है, 50 कंपनियों के शेयर के मूल्य को दिखाया जाता है, ठीक है। देखिए विश्व के प्रमुख शेयर बाजार की अगर बात करूं, शेयर मूल्य सूचकांक और स्टॉक एक्सचेंज के, देखिए शेयर मूल्य सूचकांक क्या है आपके, Dow Jones, Sensex, Nifty, डालसेस, Nikkei, Hang Seng, Shanghai com, Midex, Simex stock, Nasdaq. और स्टॉक एक्सचेंज की बात करूं तो New York, Mumbai, Japan, Hong Kong, चीन, फ्रैंकफर्ट, जर्मनी, सिंगापुर, संयुक्त राज्य अमेरिका, ठीक है। प्रमुख वित्तीय समितियों की अगर बात करूं, एस एस तारोपर समिति का उद्देश्य क्या है, विदेशी विनिमय पूंजी खाता परिवर्तन हेतु सुझाव देने हेतु, ठीक है। बात करें नरसिम्हन, नरसिम्हन समिति की तो इसका उद्देश्य था बैंकिंग सुधार हेतु सुझाव देना, ठीक है। गोईपोरिया समिति की अगर बात करें तो इसका उद्देश्य था प्राथमिक शहरी सहकारी बैंकों में ग्राहक सेवा में सुधार करने के लिए, ठीक है। नचिकेत मोर समिति की अगर बात करूं तो इसमें निम्न आय वाले परिवार एवं छोटे व्यवसायों को व्यापक वित्तीय सेवाएँ उपलब्ध कराने के उद्देश्य से इसका रखा गया था, ठीक है। बात करें दीपक पारेख समिति की तो इसका उद्देश्य था वित्तीय अवसंरचना में सुधार के लिए, ठीक है। एक घोष समिति की अगर बात करूं तो इसका उद्देश्य था बैंकों में धोखाधड़ी रोकने हेतु सुझाव देना, ठीक है। वाई वी रेड्डी समिति की अगर बात करें तो छोटी बसों से जुड़ी व्यवस्था में सुधार के लिए था। आबिद हुसैन समिति का उद्देश्य था आपका लघु उद्योग एवं व्यापारी नीति सुधार के लिए, ठीक है। एन के सिंह समिति का उद्देश्य था एफ आर एम बी अधिनियम की समीक्षा के लिए, ठीक है। रंगाराजन समिति का उद्देश्य था विनिवेश पर सुझाव देने के लिए, ठीक है। एल के झा समिति का उद्देश्य था प्रत्यक्ष कर पर सुझाव देने के लिए। बाचू समिति का उद्देश्य था प्रत्यक्ष कर पर सुझाव देने हेतु, ठीक है। केलकर समिति का उद्देश्य आपका पीपी मॉडल का आकलन एवं कार्यान्वयन पर सुझाव देने हेतु था। कीर्ति परीख का संबंध जो था आपका उद्देश्य पेट्रोल डीजल पर सब्सिडी समाप्त करने का सुझाव दिया गया था, ठीक है। देखिए बात करें प्रमुख योजनाएँ और उनके कार्यक्रम की, ठीक है। देखिए योजना, कार्यक्रम और शुभारंभ तिथि और उद्देश्य की बात करें, सामुदायिक विकास कार्यक्रम आपका 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को ग्रामीण लोगों के जीवन स्तर में सुधार के लिए इसका उद्देश्य रखा गया था। ट्राइसेम की अगर बात करें तो उसका शुभारंभ अट्ठा उन्नीस सौ उन्यासी में, ठीक है। इसका उद्देश्य था ग्रामीण युवाओं को रोजगार हेतु तकनीकी एवं उद्यमिता कौशल प्रशिक्षण प्रदान करना।
Development of women and children in rural का शुभारंभ आपका अठारह सौ बयासी में किया गया था। इसका उद्देश्य ग्रामीण क्षेत्र की महिला एवं बच्चों का विकास करना था, ठीक है। इंदिरा आवास योजना आपकी अठारह सौ पिचासी में, इसका उद्देश्य एस सी, एस टी और बी पी एल परिवारों को पक्का आवास दे प्रदान करना था, ठीक है। मध्याह्न भोजन योजना आपकी उन्नीस दो हज़ार इक्कीस में इसका नाम बदलकर पीएम पोषण कर दिया गया था, ठीक है। इसकी स्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ पचानवे को, इसका उद्देश्य था एक से आठवीं कक्षा तक के बच्चों को दोपहर में पोषण युक्त भोजन उपलब्ध कराना, ठीक है। बात करें स्वर्ण जयंती शहरी रोजगार योजना, तो इसकी शुरुआत आपकी 1 दिसंबर उन्नीस सौ सत्तानवे को, इसका उद्देश्य था शहरी बेरोजगारों एवं अल्प बेरोजगारों को लाभकारी रोजगार प्रदान करना, ठीक है। बात करें किसान क्रेडिट कार्ड योजना की, तो इसकी शुरुआत आपकी 1988 में की गई थी। इसका उद्देश्य था किसानों को रियायती ब्याज पर ऋण उपलब्ध कराना, ठीक है। बात करें स्वर्ण जयंती स्वरोजगार योजना, इसकी शुरुआत आपकी 1 अप्रैल 1999 को करी गई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य जो था आपका ग्रामीण क्षेत्रों के बीपीएल परिवारों को स्वरोजगार हेतु मदद प्रदान करना, ठीक है। बात करें ग्राम प्रधानमंत्री ग्रामीण सड़क योजना, तो इसकी शुरुआत आपकी 2000 में करी गई थी और इसका उद्देश्य था ग्रामीण क्षेत्रों में कम से कम 500 आबादी वाले गांवों तथा शहरी पहाड़ी क्षेत्रों में 250 आबादी गांव वालों को बारहमासी सड़कों से जोड़ना, ठीक है। बात करें अंत्योदय अन्न योजना की, देखिए अंत्योदय अन्न योजना की शुरुआत आपकी जो करी गई थी 25 दिसंबर 2000 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था अति निर्धन परिवारों को प्रति माह 35 किलोग्राम खाद्यान्न उपलब्ध कराना, ठीक है। बात करें सर्व शिक्षा अभियान की शुरुआत करी गई थी आपकी 2001 में करी गई थी और इसका उद्देश्य था 6 से 14 वर्ष तक के सभी बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा प्रदान करना, ठीक है। उसके बाद बात करें भारत निर्माण योजना, भारत निर्माण योजना की शुरुआत आपकी 16 दिसंबर 2005 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था ग्रामीण अवसंरचना का विकास करना, घटक, सिंचाई, सड़क, जल आपूर्ति, आवास, विद्युत और दूरसंचार का, ठीक है। देखिए बात करें महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम यानी कि मनरेगा की शुरुआत आपकी जो करी गई थी 2 फरवरी 2006 को आंध्र प्रदेश के अनंतपुर जिले से करी गई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य था अकुशल श्रमिकों को 100 दिन का गारंटी युक्त रोजगार उपलब्ध कराना, ठीक है। उसके बाद बात करें आम आदमी बीमा योजना, इसकी शुरुआत आपकी 2 अक्टूबर 2007 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था असंगठित क्षेत्र के कामगारों को बीमा कवर प्रदान करना, ठीक है। उसके बाद बात करें राष्ट्रीय ग्रामीण स्वास्थ्य मिशन एनआरएचएम की, देखिए इसकी शुरुआत आपकी 12 अप्रैल 2005 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था आपका ग्रामीण क्षेत्र में महिलाओं, बच्चों और गरीबों के लिए गुणवत्तापूर्वक स्वास्थ्य देखभाल की उपलब्धता और पहुंच में सुधार करना था, ठीक है।
आगे बात करें राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना। देखिए राष्ट्रीय स्वास्थ्य बीमा योजना की शुरुआत आपकी 1 अप्रैल 2008 को करी गई थी, ठीक है। इसमें उद्देश्य था बीपीएल परिवारों को तीस हजार रुपये तक का स्वास्थ्य बीमा कवरेज प्रदान करना, ठीक है। प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत की अगर बात करें तो इसकी शुरुआत आपकी करी गई थी 28 अगस्त 2014 को और इसका उद्देश्य था कमजोर वर्गों के वित्तीय समावेशन हेतु जीरो बैलेंस पर बैंक खाता खोलना, ठीक है। Make in make in India की अगर बात करें तो इसकी शुरुआत आपकी 25 सितंबर 2014 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था देश को विनिर्माण हब बनाना, ठीक है। स्वच्छ भारत मिशन की बात करें तो इसकी शुरुआत आपकी 2 अक्टूबर 2014 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था 2 अक्टूबर 2019 को गांधी जी की 150वीं जयंती तक देश को खुले में शौचयुक्त ओडीएफ फ्री बनाना, ठीक है, भारत स्वच्छ मिशन की, ठीक है। मिशन इंद्रधनुष की अगर बात करें तो इसका शुरुआत आपकी 25 सितंबर 25 दिसंबर 2014 को करी गई थी। इसका उद्देश्य रखा गया था 2 वर्ष तक के बच्चों को एवं गर्भवती महिलाओं को निःशुल्क टीकाकरण सुनिश्चित कराना, ठीक है। देखिए बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना की शुरुआत आपकी 22 जनवरी 2015 को पानीपत हरियाणा से शुरू करी गई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य था बाल लिंगानुपात सीएसआर बढ़ाना, महिला सशक्तिकरण, लैंगिक असमानता को कम करना, ठीक है। देखिए सुकन्या समृद्धि योजना की शुरुआत कब करी गई थी आपकी 22 जनवरी 2015 को, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था, 10 वर्ष तक की बालिकाओं का बैंक डाकघर में बचत खाता खोलना। इस खाते में प्रतिवर्ष 1.5 लाख रुपए तक के जमा पर सरकार उच्च दर से ब्याज देती है, ठीक है। मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना, मृदा स्वास्थ्य कार्ड योजना क्या थी, इसकी शुरुआत आपकी नौ फरवरी सॉरी उन्नीस फरवरी 2015 को सूरतगढ़ राजस्थान से करी गई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य था मृदा के स्वास्थ्य की जांच कर किसानों को मृदा स्वास्थ्य कार्ड उपलब्ध कराना, ठीक है। उसके बाद बात करें प्रधानमंत्री मुद्रा योजना। प्रधानमंत्री मुद्रा योजना की शुरुआत आपकी 8 अप्रैल 2015 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था छोटे उद्यमियों को बिना गारंटी 10 लाख रुपए तक का बैंक ऋण उपलब्ध कराना, ठीक है। उसके बाद बात करें प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना, आयु थी इसमें 1870 वर्ष, प्रीमियम था 20 रुपये प्रति वर्ष। इसकी शुरुआत आपकी 9 मई 2015 को करी गई थी। इसमें क्या था, दुर्घटना से मृत्यु की दशा में बीमा धारक को 2 लाख रुपए का बीमा कवर प्रदान करना था, ठीक है। उसके बाद बात करें प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ठीक है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत जो करी गई थी आपकी 9 मई 2015 को। इसमें क्या थी, आयु 18 से 50 वर्ष, प्रीमियम चार सौ छत्तीस रुपये प्रति वर्ष, ठीक है। इसका उद्देश्य क्या था, इसका उद्देश्य था दुर्घटना से मृत्यु या स्वाभाविक मृत्यु दोनों ही दशा में बीमा धारक को क्या था, 2 लाख रुपए का बीमा प्रदान किया गया था, ठीक है।
प्रधानमंत्री आवास योजना शहरी, ठीक है, प्रधानमंत्री शहरी आवास योजना की शुरुआत आपकी जो करी गई थी 25 जून 2015 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था गरीबी शहरी परिवारों को पक्का आवास उपलब्ध कराना, ठीक है। स्मार्ट सिटी की योजना की शुरुआत आपकी 25 जून 2015 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था देश के 100 शहरों को स्मार्ट शहर के रूप में विकसित करना, ठीक है। डिजिटल इंडिया कार्यक्रम की शुरुआत जो करी गई थी आपकी 1 जुलाई 2015 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था डिजिटल बुनियादी ढांचों का विकास एवं सार्वभौमिक डिजिटल साक्षरता को बढ़ाना था। स्टार्टअप इंडिया की अगर बात करें तो इसकी शुरुआत आपकी 16 जनवरी 2016 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था आपका देश में नवाचार एवं स्टार्टअप को बढ़ावा देने के लिए एक मजबूत परिस्थिति तंत्र का निर्माण करना, ठीक है। स्टैंड अप योजना, स्टैंड अप योजना की शुरुआत आपकी 5 अप्रैल 2016 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था एस सी, एस टी और महिलाओं को उद्यमिता को बढ़ावा देना, ठीक है। प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना, प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना की शुरुआत आपकी 1 मई 2016 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था आपका बीपीएल परिवारों की महिलाओं को निःशुल्क गैस कनेक्शन वितरित करना, ठीक है। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना की शुरुआत आपकी 18 फरवरी 2016 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था किसानों को न्यूनतम प्रीमियम पर फसल बीमा कवर प्रदान करना। प्रीमियम दर खरीफ फसलों पर 2%, रबी फसलों पर 1.5%, बागानी फसलों पर 5%, ठीक है। प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण, देखिए प्रधानमंत्री आवास योजना ग्रामीण की शुरुआत आपकी 20 नवंबर 2016 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था ग्रामीण बीपीएल परिवारों को पक्का आवास उपलब्ध कराना, ठीक है। प्रधानमंत्री किसाई सिंचाई योजना, इसकी शुरुआत आपकी 1 जुलाई 2015 को करी गई थी। इसका उद्देश्य था सूक्ष्म सिंचाई पद्धति को बढ़ावा देना, ठीक है। प्रधानमंत्री सहज बिजली हर घर योजना, जिसके बोलते हैं सौभाग्य योजना की शुरुआत आपकी 25 दिसंबर 2017 को करी गई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य था गरीब परिवारों को निःशुल्क विद्युत कनेक्शन प्रदान करना, ठीक है। आगे थी आपकी भारतमाला योजना। देखिए भारतमाला योजना की शुरुआत आपकी अक्टूबर 2017 में करी गई थी। इसका उद्देश्य था देश में सड़क कनेक्टिविटी बढ़ाना, ठीक है। अब बात करें आयुष्मान भारत योजना, आयुष्मान भारत योजना की शुरुआत आपकी 23 सितंबर 2018 को करी गई थी, ठीक है। इसका उद्देश्य है देश के 10 करोड़ गरीब परिवारों को प्रतिवर्ष 5 लाख रुपए तक का निःशुल्क स्वास्थ्य बीमा कवरेज प्रदान करना, ठीक है।
आगे बात करें प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना। पीएम किसान योजना की शुरुआत आपकी 24 फरवरी 2019 को करी गई थी। इसका उद्देश्य है किसानों को प्रतिवर्ष छः हज़ार रुपये, दो दो हज़ार रुपये की तीन किस्तों का आर्थिक सहयोग प्रदान करना, ठीक है। उसके बाद आती है आपकी स्वामित्व योजना। स्वामित्व योजना की शुरुआत आपकी 24 अप्रैल 2020 को करी गई थी। इसका उद्देश्य है गांवों की भूमि का मानचित्रीकरण एवं घरों के मालिकों को अधिकारों का रिकॉर्ड प्रदान करना, ठीक है। स्वामित्व योजना की शुरुआत आपकी 24 अप्रैल 2020 को, ठीक है। उसके बाद पीएम श्री स्कूल योजना। पीएम श्री स्कूल योजना की शुरुआत आपकी 5 सितंबर 2022 को करी गई थी। इसका उद्देश्य है देश के 14,500 स्कूलों को मॉडल स्कूल के रूप में विकसित करना, ठीक है। तो आज का टॉपिक जो सेशन था हमारा यहीं पर समाप्त हुआ, ठीक है। तो अर्थशास्त्र का हमारा जो चैप्टर था अर्थव्यवस्था का यहीं पर समाप्त होता है। फिर मिलेंगे अगले टॉपिक के साथ, जब तक के लिए धन्यवाद। चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें।